अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। तो जनाब शुरू करते हैं आज का व्लॉग। आज के व्लॉग में मैं आप लोगों के साथ ब्रेकफास्ट से अपनी रूटीन शेयर करूँगी और इसके अलावा एक रिक्वेस्ट आई थी, उस रिक्वेस्ट को मैंने पूरा करना है, वो भी आपके साथ शेयर करूँगी। स्पेशली रिक्वेस्ट है मेरे भाई की, वो मैं आज पूरी करने वाली हूँ, तो वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। और इसके अलावा और भी बहुत मज़े मज़े की आपको चीज़ें देखने को मिलेंगी। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज का व्लॉग।
तो मैंने सोचा कि सबसे पहले नाश्ता बना लेते हैं, उसके बाद मैं डो बना के रख दूँगी ताकि राइज़ हो जाए। एक्चुअली जब अबीहा की बर्थडे थी ना लास्ट ईयर, तो मैंने बनाए थे चिकन बंस अबीहा के बर्थडे पे और साथ में बेकिंग की कुछ आइटम बनाए थे ना। तो छोटे भाई को इतने ज़्यादा बंस पसंद आए तो उसने ना मुझे फिर कहा कि एक दफ़ा ना फिर बना के खिलाना। लेकिन फिर मैं इतनी बिज़ी हो गई, शिफ्टिंग हो गई, खाने वाला आ गए, फिर मुझे टाइम ही नहीं मिला, मैं बहुत मसरूफ़ रही। तो फिर मैंने सोचा कि मुझे बाद में याद आया कि बेचारे ने कहा था कि <laughs> मुझे बंस खिलाना, तो मैंने कहा चले आज बेचारे की रिक्वेस्ट पूरी करती हूँ। तो खैर यहाँ पे मैं डो बना रही हूँ। तो पाँच कप यहाँ पे मैं मैदे का यूज़ कर रही हूँ। तो मैं आपको ना एग्जैक्ट मेजरमेंट्स बताऊँगी इसकी। तो पाँच कप यहाँ पे मैंने छान लिया है और जितनी क्वांटिटी मैं बताऊंगी ना, आप सेम क्वांटिटी यूज़ करेंगे ना तो इंशाल्लाह आपकी पिज़्ज़ा डो बहुत अच्छी बनेगी, क्योंकि बंस में पिज़्ज़ा डो का ही बनता है और इसके अलावा चिकन ब्रेड भी बंस से ही, इससे पिज़्ज़ा डो से ही बनती है। तो चलिए अब हम इसमें ईस्ट डाल देते हैं, जिसको ख़मीर कहते हैं। तो यहाँ पे मैं तीन टेबल स्पून ईस्ट के डाल दूँगी। पैकेट के अंदर दो टेबल स्पून थे और एक लास्ट टाइम जब मैंने बनाए थे ना तब भी थोड़ा सा बचा हुआ था, वो भी मैंने डाल दिया। तीन टेबल स्पून मैंने ईस्ट के डाले हैं और दो टेबल स्पून मैंने चीनी के इसके अंदर शामिल कर दिए और एक टेबल स्पून इसमें नमक का शामिल कर देंगे। और साथ में हम इसके अंदर ऑयल भी शामिल करेंगे। जितने कप ले रहे हो ना उससे डबल हमने ऑयल डालना होता है, यानी कि पाँच कप मैंने मैदा लिया ना तो मैं दस चम्मच इसके अंदर ऑयल के शामिल करूँगी, दस टेबल स्पून डालेंगे। टी स्पून का मैं यूज़ नहीं कर रही। तो मेजरमेंट मैंने आपको सारी बता दी है, तो इंशाल्लाह आपकी बहुत अच्छी डो बनेगी अगर आप इस तरीके से बनाएंगे। तो खैर सबसे पहले ड्राई इंग्रेडिएंट्स को बहुत अच्छे से मिक्स करना होता है, बिल्कुल भी गुठली नहीं होनी चाहिए और पता ही नहीं चलना चाहिए कि आपने इसमें क्या डाला है। इतने अच्छे से आपने उसको मिक्स कर करके उसको मैदा ही बना देना आपने। फिर उसके बाद आपने नीम गर्म पानी की मदद से डो को गूंदना है। यहाँ पे तो मैं स्पीड तेज़ कर देती हूँ, इसलिए जल्दी जल्दी आपको लगता है कि डो बन भी गई है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। बीस से पच्चीस मिनट लग ही जाते हैं डो को बनाने में। और आपने इसको नीड करते जाना है, करते जाना, करते जाना है, तकरीबन दस पंद्रह मिनट करेंगे ना, और गुठली बिल <clears throat> गुठली बिल्कुल भी इसके अंदर नहीं होनी चाहिए, फिर ही आपकी डो अच्छी बनेगी। तो हर एक पैन ले लें, उसके अंदर ऑयल थोड़ा सा स्प्रेड करेंगे और ग्रीस करेंगे और साथ में ये डो डाल के रख देंगे। अभी देखिए डो आपको थोड़ी सी लग रही है ना, जब राइज़ हो जाएगा ना ये फुल बाउल जो है ना फुल हो जाएगा और इतनी अच्छी लगेगी ना, मैं आपको बाद में दिखाती हूँ।
तो डो को तो रख दिया, फिर मैंने कहा चलें घर के छोटे मोटे काम कर लेती हूँ। तो ये जो बॉक्स है जिसके अंदर मैं स्पैचुलास डाल रही हूँ ना, ये अबिहा के टॉयज़ का ना, इसके अंदर अबिहा के ब्लॉक्स थे, तो ये मेरे हाथ आज चढ़ गया। तो मैंने कहा ये सारे स्पैचुलास इसके अंदर डाल देती हूँ, क्योंकि बास्केट में पड़े होते हैं ना, फिर ऊपर ये रखा होता है तो समझ ही नहीं आती, कोई स्पैचुला नज़र ही नहीं आता। तो इसके अंदर मैंने ये कहा चलो जो भी मुझे ज़रूरत हुआ करके मैं आराम से उठा लिया करूँगी। तो ये बड़ा अच्छा लगा मुझे, घर की चीज़ों से ही ना मैं इस तरह के टोटके करती रहती हूँ, आप लोगों को पता ही है। <laughs> तो खैर यहाँ पर फिर मैंने रख दिया बना के उसको। और लास्ट टाइम मैं बाजी की तरफ गई थी ना दो तीन दिन पहले, तो जब अब्बू जी को लेने गए थे तो ये मैं लेकर आई थी मनी प्लांट। तो ये इतना खूबसूरत लग रहा था, मैंने बाजी से कहा था, मैंने बाजी के घर इतने ज़्यादा लगे हुए हैं, मैंने कहा मुझे थोड़ा सा दे दें, मैंने किचन में रखना है। किचन में थोड़ी सी ग्रीनरी ना बहुत अच्छी लगती है, तो अल्लाह करे कि बड़ा भी हो और फैले भी, तो मुझे तो बहुत पसंद है। तो खैर मैंने इसको ला के ना फिर शेल्फ़ पे रख दिया, या फिर मैंने कहा विंडो में रख दूँगी। तो अभी हो रहा था तकरीबन दो बजे का टाइम, तो हस्बैंड लेकर आए थे ग्रॉसरी, कुछ सामान वगैरह ख़त्म हुआ हुआ था। तो आज जो है वो बाइक पे गए थे सामान लेने के लिए, कहते पेट्रोल बहुत महंगा हो गया, अब मैं गाड़ी पे नहीं जाया करूँगा, मैं इधर ग्रॉसरी वगैरह करने ना बाइक पे ही चला जाया करूँगा। इतनी ज़्यादा बाहर गर्मी थी, बेचारे गर्मी में ये सब कुछ लेकर आए थे। ये सामान वगैरह ख़त्म हुआ हुआ था जो मैंने मंगवाया आज। इसके अलावा मैंने बंस भी बनाने थे ना, उसके लिए भी मुझे एक दो चीज़ों की ज़रूरत थी, चिकन चाहिए था, क्योंकि बंस में आपको पता है चिकन की स्टफिंग करनी होती है। तो वो सामान लेने गए हुए थे, तो मैंने कहा पीछे से फिर पीच का जूस बनाया, जिसकी रेसिपी भी मैंने आपके साथ शेयर की है अपने फूड के चैनल पे। तो वो इतनी गर्मी में जब जब आपके हस्बैंड गर्मी में पसीनों पसीनी होके <laughs> घर आते हैं ग्रॉसरी करके, तो तब आपको भी चाहिए उनके लिए कुछ ना कुछ बनाएं। तो मैं तो हमेशा कुछ ना कुछ बनाती हूँ। आज मैंने उनको पीच का जूस पिलाया, बहुत मज़े का बना था। आपने रेसिपी देख ली होगी Alia Mubashir foods पे, अगर नहीं देखी तो जाके फ़ौरन से देख लें, तो बहुत अच्छा बना था। या फिर मैं टैंग बना लेती हूँ, या फिर मैं लीमू पानी बना लेती हूँ, इस तरह की चीज़ें मैं बनाती रहती हूँ। तो खैर अभी मैंने तीन पाव यहाँ पे चिकन ले लिया था, ये बोन्स के साथ ही लिया और उसमें मैंने लहसुन अदरक का पेस्ट एक टेबल स्पून डाल दिया है और पानी डाल दिया एक गिलास, और साथ में नमक डाल दिया है, काली मिर्च का पाउडर इसके अंदर शामिल कर देंगे। नमक और काली मिर्च, सोया सॉस, सिरका, बस ये चार इंग्रेडिएंट्स, बस ये चार चार पांच इंग्रेडिएंट्स हमने डाले हैं, जैसे कि सोया सॉस, सिरका, लहसुन अदरक का पेस्ट, काली मिर्च और नमक। और चिकन को हमने पका लेना है यहाँ पे जब तक पानी ड्राई नहीं होता। जब पानी ड्राई हो जाएगा तो फिर हम इसको उतार लेंगे। ये देखिए यहाँ पे पानी बिल्कुल ड्राई हो गया था और मैंने ठंडा होने के लिए रख दिया। दूसरी तरफ मैं खाना भी बना रही थी, दोपहर के लिए सालन बना रही थी। आज मैं बना रही थी चने, तो उसके लिए मैंने प्याज थोड़े से ब्राउन किए, टमाटर कट किए और प्याज और टमाटर ग्राइंड कर लिए और फिर उसको भून लिया अच्छे से सारे मसाले डाल के। तो फिर उबले हुए चने क्योंकि मेरे पास फ्रोज़न पड़े हुए थे तो फिर वो पानी के साथ मैंने इसको ऐसे ही फ्रीज़ कर लिया था। लास्ट टाइम याद है आपको जब मैंने चने बनाए थे वो ज़्यादा थे तो आधे मैंने रख लिए थे। मैंने कहा फिर किसी दिन ना मसाला भून के तो मैं डाल लूँगी, तो बड़े मज़े के लगते हैं। तो चिकन की ना यखनी ज़्यादा थी थोड़ी, तो मैंने इसके अंदर ना यखनी भी शामिल कर दी, तो इसका टेस्ट तो इतना मज़े का हो गया ना, ऐसे लग रहा था जैसे चिकन चने बनाए हों, लेकिन चिकन इसके अंदर मैंने शामिल नहीं किया था, बस वही डा, वाला डाला था।
तो खैर अभी मैं सब्जियां कट कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने बंद गोभी ले ली है एक मुट्ठी, इसको बारीक कट कर लेंगे। ये बंस के लिए मैं आपको बता रही हूँ, बंस की स्टफिंग जो हमने बनानी बहुत बहुत मज़े की बनती है। आप एक बार बनाएंगे ना, यकीनन आप पूरी ज़िंदगी बनाते रहेंगे और बार बार बनाएंगे आप ये स्टफिंग। एक बार बस ट्राई कर लें मेरे कहने पर। तो मैंने बंद गोभी डाल दी है एक बाउल के अंदर, एक मुट्ठी होगी। और चिकन ब्रेड की जो स्टफिंग है उसके लिए मैंने ये बंद गोभी, शिमला, हरी मिर्च, उसमें थोड़ी डिफरेंट मैं बना रही थी चिकन ब्रेड की स्टफिंग। दो हरी मिर्चें मैंने ली हैं, आधी शिमला ली है, एक मुट्ठी बंद गोभी ले ली है और साथ में एक छोटा सा प्याज इसके अंदर शामिल करेंगे। क्योंकि चिकन ब्रेड की स्टफिंग मैं थोड़ी स्पाइसी बनाना चाह रही थी और वेजिटेबल्स के साथ बना रही थी, लेकिन जो बंस की स्टफिंग है वो सिर्फ चिकन की होगी और उसमें सिर्फ बंद गोभी जाएगी। तो चिकन को मैंने श्रेड कर लिया था यहाँ पे और आधा चिकन जो है वो मैंने इसके लिए बंस के लिए निकाल लिया और आधा चिकन, आधे से ज़्यादा मैंने बंस के लिए निकाला था और चिकन ब्रेड के लिए थोड़ा कम था। वाइट बाउल जो है ना ये चिकन ब्रेड की स्टफिंग है। तो इसके अंदर मैंने सारी वेजिटेबल्स डाल दी हैं और बंस वाली जो स्टफिंग है उसमें सिर्फ बंद गोभी है और साथ में मैं इसके अंदर कॉर्न थोड़े से डालूंगी, एक टेबल स्पून, इसके अंदर ऑलिव्स डालूंगी, ब्लैक ऑलिव्स, ब्राउन ऑलिव्स जो मेरे पास पड़े हैं। चिकन ब्रेड की जो स्टफिंग है ना उसके अंदर मैं ज़्यादातर वेजिटेबल्स ही ज़्यादा यूज़ करती हूँ, फिर बहुत मज़े की लगती है। तो मैंने अपनी पसंद की इसमें वेजिटेबल्स डाल दी हैं, आप भी जो अपनी पसंद की डाल सकते हैं। फिर हाफ़ पैकेट इसमें क्रीम का चला जाएगा, अगर आप घर वाली यूज़ करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। और बाकी का हाफ़ जो है वो मैंने जो बंस वाली स्टफिंग है ना, ये जो शीशे वाले बाउल में उसमें डाल दी। अब हम इसमें मायो, दोनों में मायो डालेंगे, दो दो टेबल स्पून, दो से तीन टेबल स्पून। क्रीमी स्टफिंग बहुत अच्छी लगती है, चिकन ब्रेड में डालें या बंस में डालें ना, बहुत मज़े की लगती है। तो खैर इसको हम मिक्स कर लेंगे, काली मिर्च और नमक डालना है बस, और कुछ नहीं डालना। लेकिन चिकन ब्रेड की जो स्टफिंग है उसमें मैंने कुटी हुई लाल मिर्च भी थोड़ी सी डाली थी, उसको थोड़ा सा स्पाइसी करने के लिए। मैंने कहा दोनों चीज़ें डिफरेंट होनी चाहिए, एक जैसी नहीं होनी चाहिए, इसलिए मैंने दोनों स्टफिंग डिफरेंट बनाई थी। तो आप जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक कर दें, अगर आपने लाइक नहीं किया और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब भी कर लिया करें ताकि मज़े के व्लॉग्स जो हैं वो आप मिस ना कर सकें। तो खैर इसको हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और फिर हम इसके बंद खैर यहाँ पे मिक्स कर लेंगे। और जिस भाई के लिए ये मैं स्टफिंग तैयार कर रही हूँ और बंस बना रही हूँ ना, वो माशाल्लाह बहुत अच्छा मेरा भाई है, सबसे छोटा है वो, आप लोग जानते होंगे, अस्मा के व्लॉग्स में भी देखते होंगे भाई छोटे को, तो उसके लिए ही ये बना रही थी। वो कहते हैं ना कि एक हज़ार में मेरी बहन है, तो मैं उसके लिए ये गाना उसको डेडिकेट करूँगी कि एक हज़ारों में मेरे भैया हैं <laughs> क्योंकि वो है ही ऐसा कि वो एक हज़ार भाई हो ना तो उनमें से वो एक ऐसा भाई होता है जैसा वो है। माशाल्लाह बहुत अच्छा है, अल्लाह ताला नज़र बद से बचाए। बहुत कोऑपरेटिव है, अपने बहन भाइयों को बहुत ख्याल करता है, सबके साथ सबका बहुत ख्याल करता है, बहुत सपोर्टिव है। उसने बहुत सपोर्ट किया, मुझे किया, मेरे बहन भाइयों के, हम सबको बहुत सपोर्ट किया, हर मौके पर उसने बहुत सपोर्ट किया माशाल्लाह से। बस अल्लाह ताला उसको ऐसे ही रखे। तो खैर यहाँ पे जो डो है ना हमारी राइस हो गई थी, ये देखें कितनी ज़्यादा फूल के जो है ना वो इतनी ज़्यादा हो गई, हालांकि वो थोड़ी सी थी जब मैंने आपको दिखाई थी। तो इतनी अच्छे राइज़ हुई, अच्छे तरीके से तीन दो तीन घंटों में ना ये अच्छे से राइज़ हो जाते हैं, क्योंकि अब तो गर्मियाँ है ना तो आप बाहर भी रख देंगे ना तो इसने राइज़ होना ही होना है। तो सर्दियाँ होना फिर मुश्किल होता है कि हमें कबड़ वगैरह में रखना पड़ता है। तो खैर अभी इसको नीड करेंगे थोड़ा सा और सेपरेट कर लेंगे। हाफ़ जो है ना वो मैं चिकन ब्रेड की रखूँगी और हाफ़ के बंस बना लूँगी।
तो यहाँ पे मैंने दो पैन लिए हैं, एक इस ये वाला जो पैन है ना पिज़्ज़ा ट्रे, इसके अंदर मैं बंस बनाऊंगी और ये वाली जो है इसके अंदर मैं चिकन ब्रेड बनाऊंगी। तो मुझे ना लग रहा था कि शायद मैंने कम डो ली है कि पता नहीं पूरी आई कि ना, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि बहुत अच्छे तरीके से मैनेज हो गया था, कम नहीं पड़े थे। और वो इतने पसंद आए थे ना भाई भाभी को जितना कोई हिसाब नहीं। दरअसल भाई भाभी इधर ही रहते हैं ना, मैंने आपके साथ शेयर किया हुआ है। छोटा भाई कल ही अभी वापस आया तो मैंने कहा चले आते मैं इसको ना खिला देती हूँ बंस। इसने इतने अरसे का बेचारे ने कहा हुआ था मुझे बना के खिलाने का, लेकिन मैंने इसकी रिक्वेस्ट ही नहीं पूरी की, तो आज फाइनली मैंने पूरी कर दी है। तो बस इस तरह आपने बंस बना लेने हैं, थोड़ा सा पेड़ा उसको फ्लैट करना है, उसके अंदर आपने स्टफिंग रखनी है और बंद कर देना है इसका इस तरह से। तो ये ये सारे पेड़े जो है ना सबसे पहले मैंने बना के रख लिया, तो फिर मैंने एक एक पकड़ा और उसको बंद कर दी गई। अंदर स्टफिंग मैंने इनके अंदर फिल की है, स्टफिंग फिल करके ना पेड़े को बंद कर दिया। तो ये देखिए सारे बन गए हैं। तो मैं आप लोगों को शॉर्ट शॉर्ट दिखा रही हूँ, वैसे काफ़ी मेहनत होती है इस काम पे, आप लोगों को पता ही है बेकिंग करना कोई आसान काम नहीं है और ऊपर से गर्मी भी बहुत ज़्यादा हो तो फिर तो बड़ा मुश्किल होता है। तो खैर यहाँ पे फिर चिकन ब्रेड के लिए मैंने फ़्लैट कर लिया था बाकी वाली ब्रेड को और इसकी कटिंग कर ली इस तरह से, और इसकी स्टफिंग मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। आप इस तरीके से बनाएं इंशाल्लाह बहुत मज़े की बनेगी। और ओवन का रिव्यू भी मैं इंशाल्लाह जल्दी शेयर कर दूंगी। अक्सर आप लोग कहते हैं कि आप अपने बेकिंग वाले ओवन का रिव्यू दें, हालांकि मैंने बहुत दफ़ा बताया हुआ कि मेरे पास सिग्नेचर कंपनी का <laughs> है और माशाल्लाह बहुत अच्छा है और लार्ज साइज़ का है, बड़ी अच्छी बेकिंग होती है और बेकिंग का मैं आपको बताती रहती हूँ। तो बस इस तरह से मैंने चिकन ब्रेड को फोल्ड फोल्ड कर लिया था, इसके इसको बल बना लिए थे फ़िश की तरह। अब इसके ऊपर हम लगा देंगे अंडा। अंडे की जर्दी लगानी है, सफ़ेदी आपने निकाल देनी है। अंडे की जर्दी लगाने के बाद आपने इसको अच्छे तरीके से कवर कर देना है। फिर इसके ऊपर आप अपनी पसंद की चीज़ें लगा सकते हैं। मैं कलौंजी और तिली लगाती हूँ, आप चाहें तो सिर्फ़ कलौंजी लगा लें या फिर सिर्फ तिल भी लगा सकते हैं। तो ये चिकन ब्रेड और बंस आप जिसको बना के खिलाएंगे ना वो सारी ज़िंदगी आपका फ़ैन हो जाएगा और आपकी आपको रिक्वेस्ट करता रहेगा बार बार कि मुझे फिर बना के खिलाएँ, क्योंकि मज़े के इतने बनते हैं। आप लोग अपने मेहमानों को इम्प्रेस कर सकते हैं ये बना के <laughs> और ख़ुश कर सकते हैं, अपने बहन भाइयों को खुश कर सकते हैं। तो मेरे ससुराल में भी और मायके में भी सबको ये बहुत ज़्यादा पसंद है मेरे हाथ के।
तो बंस को बेक करना था तो लेकिन मैंने ओवन यहाँ से हटा दिया हुआ है। पहले मैंने इस वाले कोने में रखा हुआ था बेकिंग वाला और दूसरा खाना गर्म करने वाला ये इधर सामने आपको नज़र आ रहा है। लेकिन इसकी वजह से ना शेल्फ़ इतनी कंजस्टेड हो जाती थी कि काम करना मुश्किल होता था, शूटिंग मुश्किल हो रही थी, तो मैंने ना इसको हटा दिया फ़िलहाल के लिए। तो मैं सोच रही हूँ कि यहाँ पे ना सामने एक रैक बनवाऊँगी जिसके अंदर मेरे ओवन सारी जितनी भी अप्लाइंसेज है ना वो सारी इसके अंदर आ जाएंगी, जैसे कि चॉपर है, जूसर है, सैंडविच मेकर है, इस तरह की जितनी भी अप्लाइंसेज है ना वो उस रैक में आ जाएंगी। तो वो रैक अभी बनवाना है इंशाल्लाह नेक्स्ट मंथ मैं सोच रही हूँ। तब तक मैंने कहा कि ओवन जो है ना वो ड्राइंग रूम में रख देती हूँ, क्योंकि ये वाला एरिया मुझे बिल्कुल क्लीन और ख़ाली चाहिए होता है शूटिंग के लिए, तो बहुत मसला हो रहा था। तो खैर अभी ड्राइंग रूम चलते हैं और अपना <laughs> जो मैंने बंस बनाया ना उसको बेक करते हैं।
तो खैर मैंने ड्राइंग रूम में ओवन को प्री हीट होने के लिए रखा था तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट और अब इसके अंदर हम रख देंगे चिकन ब्रेड। ऊपर मैंने रख दी थी और बंस मैंने नीचे रख दिए थे। दोनों रॉड मैंने ऑन किए थे, अपर भी और लोअर भी, और साथ में ग्रिल भी ऑन ऑन थी ताकि कलर जो है ना वो खूबसूरत सा हो जाए। तो अभी मैंने इसको बीस मिनट के लिए टाइम लगा दिया, तो बीस मिनट के बाद इंशाल्लाह मैं आपको दिखाऊँगी, बहुत ही खूबसूरत सा इसका कलर आ जाएगा। तो ये बीस मिनट का टाइमर है और बीस मिनट प्री हीट भी करना है। तो खैर यहाँ पे देखिए जी बीस मिनट गुजर चुके हैं और ये देखिए जी कितना खूबसूरत कलर आया। बस यहाँ पे जल्दी जल्दी में मैंने निकाल लिया था, आप बहुत डिटेल वीडियो नहीं बनाई थी। उसके बाद बटर को आपने ना ऊपर लगा देना, मेरे पास बटर नहीं था तो मैंने देसी घी लगा दिया। ये देखिए चिकन ब्रेड का माशाल्लाह कितना खूबसूरत सा कलर आया और बंस का भी बहुत प्यारा और खूबसूरत सा कलर आया। तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कर दिया करें, इतनी मेहनत से आप लोगों के लिए वीडियो बनाती हूँ तो आप लोगों से रिक्वेस्ट बार बार इसलिए करती हूँ कि चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिया करें। ये देखें बंस कितना खूबसूरत है, ये ये वाला बन आप सबके लिए, आप लोग टेस्ट करके मुझे ज़रूर बताना कैसा बना है। <laughs> और ये चिकन ब्रेड भी अभी मैं आपको ना इसकी कटिंग करके भी दिखाती हूँ। ये भी माशाल्लाह से बहुत अच्छे तरीके से बेक हुई थी और इतनी ज़्यादा मेरी तारीफ़ें हुई थी कि बस मज़ा आ गया। जब आपकी तारीफ़ हो जाए ना तो समझो कि आपके पैसे पूरे हो गए और आपकी थकावट भी उतर जाती है। जब आपका खाना अच्छा बना हो, स्पेशली जब मेहमानों को खाना पसंद आ जाए ना तो बस फिर समझ ले के आपके पैसे पूरे और आप <laughs> आप खुश हो जाते हैं, आपकी थकावट भी उतर जाती है। तो खैर यहाँ पे भाई भाभी आ गए थे और अंकल भी आ गए थे, तो मैंने जल्दी जल्दी फिर लगाया ये चिकन ब्रेड और बंस लगाए। अंकल ने तो इतने शौक से नहीं खाया, मतलब बड़ों को इतना ही इस तरह की चीज़ें पसंद नहीं होती, लेकिन भाई भाभी ने तो खूब इंजॉय करके मज़े से खाया। ये है छोटा भाई और भाभी इधर हैं। तो खैर उसके बाद फिर घर का खाना भी मैंने बनाया हुआ था, रोटियाँ शोटियाँ बनाई, बस यही था मेरा दिन आज का। <laughs>
जैसा कि आप लोग जानते हैं कि गर्मी कितनी ज़्यादा हो गई है, तो हम लोग सोच रहे थे कि इस रूम में भी जो है ना वो एसी लगवा लेते हैं, क्योंकि इतनी गर्मी है, कूलर के साथ तो बिल्कुल भी गुजारा नहीं हो रहा और ड्राइंग रूम में भी अब गर्मी होती है। तो खैर देखते हैं अब ले पाते हैं या नहीं, क्योंकि एसी जो है ना वो बहुत एक्सपेंसिव हो गए हुए हैं। पहले जब हमने लास्ट ईयर लगवाया था तो वो एक टन का जो है वो हमें एक लाख तक मिल गया था, लेकिन अब वो वही एसी जो है ना डेढ़ लाख का हो गया हुआ है। तो चलिए देखते हैं हमें मिल पाता है या नहीं। इस दफ़ा हम सोच रहे हैं कोई डिफरेंट कंपनी जो है ना वो ट्राई करते हैं, हो सकता है थोड़ा सा डिस्काउंट मिल जाए, हायर के तो काफ़ी महंगे हो गए हुए हैं। तो कैसा लगा आज का व्लॉग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दिया करें। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कर दिया करें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिया करें, इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी फॉलो कर लिया करें। इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग के साथ मुलाकात होगी। अपना बहुत बहुत सा ख्याल रखा करें, मुझे भी दुआ में याद रखा करें। अल्लाह हाफिज़।
ये बैठी हुई है बैग में, उतर गई, उतर गई, वो उतरी। <laughs>